गुड मॉर्निंग एंड जय हिंद बच्चों। बच्चों, मैं AJAY KUMAR VARANASI उत्तर प्रदेश से आपके अपने चैनल Nav Shikshan में स्वागत करता हूं। बच्चों, अब देखिए कई राज्यों के, अब राजस्थान के कुछ बच्चे मुझसे पूछ रहे थे कि उनका कब है, तो उनका बच्चों जो एक्सपेक्टेड डेट है वो है 17 नवंबर। वैसे ही बच्चों बिहार के बच्चों का है 18 दिसंबर को। उत्तर प्रदेश के बच्चों की डेट बढ़ गई है, उनकी अब होगी 13 नवंबर को। वैसे उत्तराखंड का है 20 को, ठीक है। तो ऐसे ही बच्चों सभी राज्यों का होने जा रहा है और अभी समय मिलेगा तो कभी मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने सभी राज्यों का देखा है बच्चों। राजस्थान का भी देखा हुआ है, मध्य प्रदेश का भी देखा हुआ है, बिहार का भी देखा हुआ है, यूपी का तो मैं ऑलरेडी देख रहा हूँ। सभी जगह का वही पैटर्न है बच्चों। मैट, मैट के 90 प्रश्न हैं, ठीक है, और सेट के 90 प्रश्न हैं। यह है कि कहीं-कहीं जो है एनसीईआरटी का भी पार्ट लिया जा रहा है, जो सीबीएसई बोर्ड की किताबें हैं एनसीईआरटी की, तो राजस्थान में कुछ उसका लिया जा रहा है, ठीक है। बाकी देखिए बच्चों जो कोर्स है वो लगभग सेम है, कुछ सवाल अंतर हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन मैट जो है पैटर्न उसका कुछ अलग हो सकता है, लेकिन सवाल लगभग वही हैं। तो मैं सभी राज्यों के हल करा दूंगा, ठीक है, बारी बारी से। और ये आपको बताना चाहूँगा, आज से मैं एक नया स्टार्ट कर रहा हूँ, तो इसका मैं डाल दूंगा प्रैक्टिस सेट 1 है। तो ये जो मैं करा रहा हूँ बच्चों, ये ब-, विनोद सर की बुक है राघव प्रकाशन की, जिसके जरिए मैं आपको ये सॉल्व कराने जा रहा हूँ। तो प्रैक्टिस पे एक एक चीज़ मैं अच्छे से आपको समझाऊंगा कि इसका उत्तर क्यों होगा। और बच्चों देखिए कभी-कभी ना इसलिए लंबा वीडियो हो जाता है। आज मैं ऐसे आपको बहुत, मैंने मैट के भी पढ़ा दिए हैं, सामाजिक अध्ययन, विज्ञान के भी। आज मैं इसमें गणित के सवाल से स्टार्ट करने जा रहा हूँ बच्चों, ठीक है। बाकी देखिए सब मैं कराऊंगा, इसमें जो भी है देखिए मैट के 90 प्रश्न हैं, ये मैं कराऊंगा आपको, ठीक है। इसके बाद देखिए ये विज्ञान के शुरू हो रहे हैं, ठीक है, विज्ञान के कराऊंगा, ठीक है। इसके बाद देखिए सामाजिक अध्ययन है, सामाजिक अध्ययन के कराऊंगा, ठीक है। और आज हम लोग करने जा रहे हैं बच्चों गणित से, ठीक है। तो आइए पहला क्वेश्चन देखें क्या है पहला क्वेश्चन इसका। पहला क्वेश्चन है ये देखिए बच्चों, ये डायरेक्ट फॉर्मूला वाला है, ठीक है। इस तरह के सवाल कई एक परीक्षाओं में आते भी हैं। क्वेश्चन 161, यदि ए का धन बी के धन से 25% अधिक हो तो बी का धन ए के धन से कम होगा। तो देखिए बच्चों इसमें ज़्यादा उलझने से केवल हमारे पास एक डाटा है कि जो ए का धन है बी के धन से 25% अधिक है, ठीक है। तो इसको एक डायरेक्ट सिंपल फॉर्मूला है, उसको आप ध्यान रख लीजिए। बी का क्या है, बी का धन जो है, बी का धन जो है वो ए से कम कितना है, यही हमें पता लगाना है। बी का धन ए से कम कितना है, इसके लिए फॉर्मूला है बच्चों ए बटा 100 प्लस ए इंटू हंड्रेड। इसमें ध्यान रखिएगा ए की जगह क-, कई किताबों में एक्स भी रहता है, तो ये को-, यह वो मान है जो प्रतिशत दिया हुआ है यहाँ पर, वही चीज़ है बच्चों, ठीक है। तो 25 बटे सौ में पच्चीस जोड़ दीजिए, यहाँ पे कितना आएगा एक सौ पच्चीस गुणे सौ, ठीक है। अब पच्चीस के पहाड़ा पढ़ के काट दें, फिर ट्वेंटी फाइव वन जा ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव फाइव ज़ा, फिर फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा ट्वेंटी, तो ये आ गया बीस। तो बीस परसेंट इसका बच्चों उत्तर है। तो ये फॉर्मूला, सिंपल फॉर्मूला अगर आप याद रखते हैं तो इससे आसानी से ये हल हो जा रहा है। तो इसका उत्तर क्या हो गया ट्वेंटी परसेंट। करना क्या है, सिंपल आप याद रखिए, अगर द, ये अगर आपको कितना कम निकालना है तो क्या करेंगे, x by hundred plus x, आप ए भी लिख सकते हैं इंटू हंड्रेड। एक्स का मान क्या होगा, यही होगा जो प्रतिशत यहाँ दिया हुआ है बच्चों, ठीक है। अभी कई तरह के सवाल अलग बदल के भी आते हैं, जब आएंगे तो उस हिसाब से बताना, क्योंकि काफ़ी लंबा वीडियो हो जाएगा बच्चों ये। अब देखिए ये दिया अठारह सेंटीमीटर लंबे तथा बारह सेमी चौड़े लगातार आयताकार कागज से तीन सेंटीमीटर त्रिज्या के काटे जा सकने वाले पूर्ण वृत्तों की संख्या बताइए। अब देखिए सिंपल सा सवाल है, ये मान लीजिए एक आयताकार है, ये बारह है, ठीक है, और तीन और क्या है, सॉरी अठारह, इसको अठारह कर देते हैं, ये अठारह है और ये वाला हम बारह कर देते हैं, ये वाला हमने बारह कर लिया, मान लिया हमने बारह कर दिया, ठीक है। और जो गोला है वो तीन सेंटीमीटर की त्रिज्या का है, कितना है, तीन सेंटीमीटर, ठीक है। तो अट्ठारह में अगर हम तीन से भाग देते हैं और उसका व्यास कितना हो गया, व्यास कितना हो गया सर्किल का आपका, त्रिज्या इतना है तो व्यास होगा आपका टू are होता है, डबल होता है डायमीटर, ठीक है। तो डायमीटर कितना हो गया, सिक्स हो गया। तो अगर हम देख रहे हैं यहाँ अठारह है, अगर हम छः से भाग देते तो तीन गोले तो यहीं आ जा रहे हैं, साफ साफ सटे सटे। मैं थोड़ा सा पहला वाला कम बना दिया था, ये छः, ये छः और ये छः, तो तीन गोले तो ऐसे ही आ गए, क्योंकि उसका त्रिज्या तीन है, व्यास तो उसका छः हो जाएगा। वैसे अगर हम इधर देखते हैं बच्चों, ठीक है, तो यहाँ पर से छः, इसका व्यास छः है, यहाँ से छः, छः छः बारह, तो यहाँ पर भी एक सर्किल आपका आएगा। तो कुल कितने सर्किल हो गए, एक दो तीन चार पाँच छः, तो इसलिए इसका उत्तर क्या होगा, छः। तो इस तरह से आप चित्र बनाएंगे तो आपका आसानी से ये सवाल बच्चों हल हो जाएंगे। अब देखिए ये वाला सवाल है वन सिक्सटी थ्री, एक्स का मान, वाई का मान और जेड का मान दे दिया और x cube y cube z cube पूछा है। है तो टिपिकल फॉर्मूला आपको पता ही है, वो वाला formula x plus y plus z का होल क्यूब। क्योंकि फॉर्मूला बताने लगा हूँ बच्चों बहुत टाइम लगेगा, ठीक है। इसको हम जो फॉर्मूला के अंदर जो हमें जानकारियाँ अलग से एक्स वाई जेड आता है इसमें, तो हम x plus y plus z को पहले जोड़ लें। तो जोड़ते हैं कितना आएगा, ये देखिए माइनस माइनस को जोड़ लीजिए, सात और चार ग्यारह, ये प्लस है, ग्यारह माइनस ग्यारह कितना आया, जीरो। तो हमारा काफ़ी फॉर्मूला आसान हो गया। देखिए ये भी सवाल देते हैं तो इतना टिकड़म वाला नहीं देंगे, तो आप हमेशा ध्यान रखिएगा कि अगर इस तरह का अगर निकल आया तो डायरेक्ट आपका ये फॉर्मूला क्या हो जाएगा, x cube plus y cube plus z cube बराबर क्या हो जाएगा, थ्री एक्स वाई जेड, ठीक है। अब एक्स, ये वाला पार्ट आपका देखिए जीरो हो गया जो प्लस वाला पार्ट है, इसलिए पूरा जीरो हो गया जो आगे का फॉर्मूला है। तो इसमें क्या करेंगे हम, इन तीनों को आपस में गुणा कर देंगे, थ्री into eleven into minus seven into minus four, यही उत्तर होना चाहिए बच्चों। और इसको अगर हम गुणा करते हैं तो ये आएगा आपका नौ सौ चौबीस, नौ सौ चौबीस। तो इसलिए इसका ए वन उत्तर इसका सही है। अब देखिए यदि किसी संख्या का 200 परसेंट बीस हो, साफ साफ दे दिए, कोई भी संख्या हमने संख्या मान ली x, इसका 200 परसेंट, इसका 200 परसेंट है, परसेंट हटाने के लिए नीचे क्या करेंगे, 100 आ जाएगा। क्या बोला, ये 20 है तो x बराबर क्या होगा, ये ये काट दीजिए, ये काट दीजिए, टू एक्स बराबर टू एक्स बराबर बीस, क्रॉस मल्टीप्लाई का नियम, दो नीचे चला जाएगा, बीस बटा दो कितना आया दस, तो x तो हमारा निकल गया। तो पूछ रहा है उसी संख्या का पचास परसेंट क्या होगा, तो दस का हम क्या करेंगे, पचास परसेंट निकाल देंगे, कितना आया जीरो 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 जीरो, कितना आया पाँच। ठीक है, तो उत्तर क्या है हमारा इसका वन। ठीक है बच्चों, क्लियर है, मुझे उम्मीद है आपको समझ में आ रहा होगा अच्छे से। ठीक है, अब देखिए नेक्स्ट सवाल है बच्चों, इसमें देखिए x का मान दे दिया है x plus one by x का और x cube plus one by x cube का पूछ रहा है बच्चों। ठीक है, तो आपको बताना चाहूँगा a plus B का होल क्यूब, जल्दी से बता रहा हूँ, a cube plus b cube plus three a b a plus b. ठीक है, अब ये फॉर्मूला तो डायरेक्ट अगर हम इसमें लिखने जा रहा हूँ मैं डायरेक्ट इसको, ठीक है, क्या हो जाएगा, x cube plus one by x cube plus three a b है ना, तो x into one by x, ये a हो जाएगा ये b हो जाएगा, तो इसी फॉर्मूला को हम अप्लाई कर रहे हैं बच्चों, ब्रैकेट में a plus B तो x plus one by x, बस इसी को हमें हल करना है। ठीक है, तो ये आपका आ, आएगा फोर क्यूब, ठीक है, क्योंकि ये देखिए x plus one by x का मान दिया हुआ है, x plus one by x का मान हमारा दिया हुआ है जो कि है चार, जो है चार, तो हम इस सूत्र में हम डाल दे रहे हैं क्योंकि हमने इसी का फॉर्मूला लिखा है x plus one by x का होल क्यूब का लिखा है ऑलरेडी। देखिए सवाल में दिया हुआ है आपका, ये हटा रहा हूँ मैं, सवाल में दिया हुआ है x plus one by x कितना है चार। ठीक है, तो इस फॉर्मूला में हम डाल दें four cube plus x cube plus one by x cube, उधर उधर x cut जा रहा है तो क्या हो गया थ्री इंटू फोर आ गया। ठीक है, क्योंकि बच्चों ये पेज मेरे पास नहीं है तो आप पुराने वाले जो अभी जस्ट बताया उसको देख के नोट कर लीजिएगा। ठीक है, अब हम इसको इधर ले लेते हैं, x cube plus one by x cube is equal to sixty four minus twelve, चार तीन के बारह, और ये कितना होगा इसका सिक्सटी फोर होगा। ठीक है, तो घटा दीजिए कितना आया बावन, फिफ्टी टू, तो x plus one by x cube का मान कितना आया फिफ्टी टू आया, तो इसका बच्चों आंसर होगा सिक्सटी फाइव का वन। अब देखिए question number sixty six, BODMAS rule में मैंने आपको बताया था कि भागु योग, ठीक है, और योग तब अप्लाई करेंगे जब ये बार पहले सबसे पहले बार करेंगे। तो हम क्या करेंगे बार को करने के लिए छः प्लस तीन कितना होता है नौ, ये प्लस नौ आया है, ये वाला साइन अभी हम नहीं ले सकते बच्चों, ये माइनस को नहीं ले सकते। तो नौ माइनस बारह कितना होगा, माइनस तीन, ठीक है। तो इसको मैं हल करने जा रहा हूँ, ये हमें पता चल गया कितना है माइनस तीन। बाकी चीज़ों को ऐसे ही लिख दीजिए, बाकी चीज़ों को हम ऐसे ही लिख दे रहे हैं। बारह माइनस सात माइनस छोटा ये मझला ब्रैकेट सोलह माइनस अट्ठारह माइनस, अब ये माइनस तीन आया, इसको हम ब्रैकेट में रखेंगे बच्चों, ठीक है। अब इसको देखिए माइनस माइनस क्या होगा, यहाँ गुणा होगा, ब्रैकेट खुलता है तो गुणा होता है, तो ये क्या हो जाएगा प्लस, तो अट्ठारह में से तीन गया इक्कीस, इक्कीस आया तो ये कितना हो जाएगा सोलह माइनस इक्कीस, ये पुनः ब्रैकेट में करें हम, ठीक है, सोलह माइनस इक्कीस, ये पुनः ब्रैकेट में करेंगे। तो अब सोलह में से अगर माइनस इक्कीस घटाएंगे, अभी देखिए ये चीज़ें यथावत हैं इसलिए नहीं लिख रहा हूँ, ठीक है। सोलह में से इक्कीस घटाई कितना आया माइनस पाँच। अब जो सात में से कितना घटाना होगा माइनस पाँच, ये वाला पार्ट हमें मिल गया, इतना पार्ट मिल गया क्या है माइनस पाँच, ठीक है। तो अब हम छोटा करके लिख सकते हैं बारह माइनस सात माइनस ब्रैकेट में माइनस पाँच। बच्चों देखिए आपको थोड़ा सा, क्योंकि पेज नहीं है, अगर यही मैं कॉपी में करता तो वीडियो बनाने में थोड़ा टाइम भी लगता है और ऐसे जल्दी हो जाता है, ठीक है। मैंने कई कॉपी पेन में वीडियोस बनाए हैं, आपने देखा होगा। ये कितना होगा बारह माइनस, ये माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, तो सात में पाँच को जोड़ दीजिए कितना होगा बारह, ठीक है। तो बारह आ गया, बारह में से बारह आ गया जीरो, ठीक है। तो ये उत्तर क्या हो गया इसका, उत्तर हो गया चार। अगर आप सीरियल वाइज नोट कर लेंगे तो मुझे नहीं लग रहा आपको कोई दिक्कत आएगी बच्चों इसमें। हम देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्सटी सेवन आपके सामने है। यदि किसी खंभे का एक बटा पाँच भाग काला है, एक बटा चार भाग सफ़ेद है, शेष तीन मीटर जो है पीला है, तो खंभे की लंबाई कितनी होगी। हमने मान लिया कुल जो खंभे की लंबाई है वो है एक्स, ठीक है। तो जो काला भाग है वो एक्स का कितना है एक बटा पाँच है, तो कितना हो गया, कितना भाग काला है एक्स बटा पाँच। वैसे ही सफ़ेद भाग कितना है एक्स बटा चार, और पीला भाग दिया हुआ है, तो कुल जो हमने मान लिया है कि कुल जो लंबाई है वो कितनी है एक्स है, तो एक्स बराबर कितना होगा आपका एक्स बटा पाँच प्लस एक्स बटा चार और तीन, ये कुल खंभे की लंबाई है, वही हमने इधर इक्वेट कर दिया बच्चों। अब क्या करेंगे, एक्स को एक्स की तरफ ले जाएंगे, संख्या को एक तरफ रहने देंगे, तो एक्स माइनस एक्स बटा पाँच माइनस एक्स बटा चार बराबर तीन, ठीक है। अब देखिए मैं ऊपर इसको हल करने जा रहा हूँ, देखिएगा ध्यान दीजिएगा, कितना आया बीस आया इसका लसा, ठीक है, बीस आया तो बीस एक्स माइनस ये क्या होगा चार एक्स माइनस पाँच एक्स, कितना आया चार और पाँच, ये नीचे देखिए पाँच, ये आपका हो गया नौ, ठीक है, नौ, बीस एक्स में से अगर नौ घटाएंगे तो कितना होगा ग्यारह एक्स, ठीक है, तब क्या हो गया ग्यारह एक्स बटे बीस बराबर तीन। अब क्रॉस मल्टीप्लाई का नियम, बीस को इधर ले जाइए, कितना हो जाएगा ग्यारह एक्स बटे साठ और x बटे कितना हो जाएगा, x बराबर कितना होगा साठ बटे ग्यारह। तो अगर हम इसको मिश्र संख्या में बदलते हैं भाग दे के तो कितना आ जाएगा पाँच सही पाँच बटा ग्यारह मीटर। ठीक है, तो इसका जो उत्तर है बच्चों क्या है, वन है। तो दशमलव में भी हो सकता है क्योंकि यहाँ जैसा उत्तर दिया उस हिसाब से हमें बदल लेना था बच्चों। ठीक है, अब देखिए क्वेश्चन नंबर sixty eight, one sixty eight sorry बच्चों, क्वेश्चन नंबर 168, ए की आयु बी की आयु के दोगुनी है। तो हमने मान लिया कि जो बी की आयु है एक्स है, तो ए की आयु कितनी हो जाएगी, टू एक्स हो जाएगी। अब से तीस साल बाद ए की आयु बी की आयु की डेढ़ गुना होगी, तो ए और बी की वर्तमान आयु क्या है। ठीक है, अब डेढ़ गुना होगी तो इसका अगर हम करते हैं तो एक से एक बटा दो का कितना निकलेगा आपका तीन बटा दो। ठीक है, तो जैसा सवाल कह रहा है हम क्या करेंगे कि बी की आयु में इसका क्योंकि तीन बटा दो गुणा हो जा रहा है किसका, बी की आयु का, तो x plus तीस साल बाद, तो तीस हमने जोड़ दिया। वैसे ही बी ए की आयु टू एक्स है तो तीस साल बाद कितना होगा टू एक्स प्लस तीस। जब भी भविष्य की बात हो तो उस आयु को आपको जोड़ देना, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है, ये हो गया आपका थ्री एक्स प्लस नब्बे बराबर फोर एक्स, ये टू जाके क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा फोर एक्स प्लस सिक्सटी, और आपका ये हो जाएगा, इधर को फोर ले आते हैं तो माइनस एक्स बराबर, और साठ में से नब्बे घटा दिए, नब्बे उधर चला जाएगा तो कितना हो जाएगा माइनस तीस, माइनस माइनस दोनों तरफ मल्टीप्लाई कर दिए तो एक्स बराबर तीस। तो हमें पता चल गई जो बी की आयु कितनी है, एक्स है, तो ए की आयु खुद ही दिया हुआ, ए की आयु जो है बी की दो गुना ही है। ठीक है, तो दो गुणे तीस कितना होगा साठ। तो पता चल गया है जो ए की आयु है वो कितनी है, साठ वर्ष है, और बी की आयु जो है तीस वर्ष है। तो बस आसान सवाल था, बस आपको इक्वेट इसको बच्चों करके ध्यान से बताना था। बच्चों लग रहा है समय काफ़ी लंबा हो जाएगा वीडियो, इसके दो पार्ट बनाने पड़ेंगे, मैं सोचा था एक ही पार्ट में ख़त्म कर दूंगा। अब क्वेश्चन नंबर 169, बारह प्रेक्षणों को समांतर माध्य पंद्रह है, तो यदि प्रत्येक प्रेक्षणों को चार से गुणा किया जाए तो नया समांतर माध्य क्या होगा। इसमें बच्चों कुछ नहीं है, देखिए बारह प्रेक्षणों का माध्य का पंद्रह है, चार से गुणा करने पे नया क्या होगा, बस इसको क्या करेंगे आप चार से पंद्रह को गुणा कर दीजिए, तो पंद्रह चौके साठ, तो यही इसका उत्तर होगा बच्चों, उत्तर नंबर चार इसका सही है। ठीक है, अब आइए क्वेश्चन नंबर हम लोग देखें 170।
अब देखिए इस वाले में बच्चों दो लगातार विषम संख्याओं के योग का अंतर 24 हो तो छोटी संख्या क्या होगी? ठीक है, तो हमने मान लिया पहली विषम संख्या मान लिया x, तो दूसरी क्या हो जाएगी भाई x plus two. कैसे? अगर पहली मान लीजिए तीन है तो पाँच वाली कौन सी होगी, तीन प्लस दो ही होगी ना। ठीक है, तो यही मैंने यहाँ अप्लाई किया है, तो घबराइएगा नहीं। ठीक है, तो इनके वर्गों का योग, ठीक है, इनके दो विषम संख्याओं के वर्गों का योग का अंतर, तो हम इनके वर्ग ले, बड़ी संख्या से ही भाई छोटी संख्या घटाएंगे ना, तो पहला विषम संख्या ले लिए इनका वर्ग प्लस दूसरी विषम संख्या ले लिए, कितनी है 24 है। बस आपको इसी को हल करना है। तो ये क्या होगा, एक्स स्क्वायर प्लस चार एक्स प्लस चार, ये माइनस एक्स स्क्वायर बराबर चौबीस। ठीक है, अब यहाँ क्या हुआ देखिए एक्स स्क्वायर स्क्वायर कट गया, चार एक्स बचा, ये चार को हम उधर ले जाएंगे माइनस कर देंगे तो क्या होगा बीस आ जाएगा, तो चार एक्स बराबर बीस और एक्स बराबर इसको एक्स क्या चार क्या करेगा उधर जाके भाग दे देगा तो कितना आ जाएगा पाँच। तो उत्तर कौन सा आपका दूसरा उत्तर बच्चों सही है इसका वन सेवेंटी का। ठीक है, तो बच्चों ये अगर आपको अच्छा लगा ये वीडियो तो बताइएगा, तो मैं नेक्स्ट ये क्वेश्चंस हैं प्रैक्टिस पेपर के, ये भी काफ़ी अच्छे हैं, तो इसको मैं बता दूंगा, इससे आपके कॉन्सेप्ट्स और क्लियर होंगे बच्चों। Thank you, thank you very much.